कई बार स्ट्रगलिंग कलाकारों को निर्माताओं ने शुरुवाती दिनों में काम देने से इंकार कर दिया और बाद में चल कर ये बड़े सूपरस्टार बन गए हम ऐसे ही कुछ कलाकारों के बारे में आज बात करेंगे अमिताब बच्चन जब अमिताब बच्चन मुंबई में काम की तलाश कर रहे थे तो किसी निर्माता ने उन्हें ये कहकर बाहर का रास्ता दिखा दिया था कि तुम्हारी लंबाई बहुत ज्यादा है हाला कि बाद में बिग बी की यही लंबाई उनकी शक्ती बनी और वो इंडस्री के शहनशा बन गए गोविंदा बताये जाता है कि गोविंदा अपने शुरुआती दिनों में बच्चे की तरह लगते थे जिसका रण कई निर्माताओं ने उन्हें फिल्में ही नहीं दी थी वो दौर विनोध खन्ना, अमिता बच्चन और मिथुन चक्रवर्ती जैसे माचो मांस का था शारुख खान सुनने में आता है कि शारुख खान को शुरुआती दिनों में अपने चॉकलिटी लुक के लिए काफी आलो चनाए सुनने को मिलती थी हाला कि बाद में वो रोमांस गिंग बन कर उभरे इर्फान खान इर्फान खान की आक्टिंग के दिवाने आज विदेशों में भी हैं लेकिन आपको ये बात जानकर हैरानगी होगी कि किसी समय निर्माता उन्हें कहते थे कि उनकी आक्टिंग बिलकुल बेकार है नवाजुद्दीन से दिखी बॉलिवर की नई जेनेरेशन के सबसे कमाल के कलाका अर्ण नवाजुद्दीन के बारे में हम सब जानते हैं कि उन्होंने कैसे कैसे दिन देखे हैं जब उन्होंने अपने करीबियों से कहा था कि वो आक्टर बनना चाहते हैं तो लोग उन पर उस समय हसा करते थे अर्जुन कपूर अर्जुन कपूर एक समय बहुत मोटे थे बताय जाता है कि उस वज़ह से उन्हें कई फिल्मों से हाथ धोना पड़ा था हाला कि आज वो इंडस्री के सबसे फिट कलाकारों में से एक है अभी विडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई